अगर दोस्तों आप भी एक Aeps संचालक हो दोस्तों, आप लोगों के लिए यहाँ पर बहुत ही बैड न्यूज़ है। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो, यहाँ पर दिया गया आपका Aeps बिजनेस खतरे में है, यानी कि आप जो है कि यहाँ पर पहले आप Aeps सर्विस यूज कर पा रहे थे आसानी से, लेकिन अब जो है 2024 में बहुत ही ज़्यादा आप लोगों को यहाँ पर प्रॉब्लम देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पर दोस्तों जो है कि प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम आप लोगों को यहाँ पर 2024 के बाद यहाँ पर बार बार दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर बैड न्यूज़ ही देखने को मिल रहा है। आप देखते हो यहाँ पर भी एक बैड न्यूज़ आ चुका है, आपका Aeps सर्विस खतरे में। और आप यहाँ पर दिया गया सरकारी निर्देशानुसार इकतीस मार्च के बाद आप लोग यहाँ पर जो है कि सर्विस को यूज नहीं कर पाएंगे। इसका क्या कारण, देखिए यहाँ बताया गया है। अब आपको यहाँ पर L0 device उपयोग नहीं किया जा सकता है इकतीस मार्च के बाद। दोस्तों इससे पहले जो अपडेट आया था, दो तीन दिन पहले जो यहाँ पर एक अपडेट आया हुआ था कि आप लोगों को यहाँ पर तीस जून तक समय दिया गया था, आप लोगों का अब ये बायोमेट्रिक काम नहीं करेगा। देखिए यहाँ पर दिया गया है, जो पहले आप लोग यहाँ पर बायोमेट्रिक यूज कर रहे थे वो L0 था, अब आप लोगों को यहाँ पर फिर से डिवाइस छोड़ के आपको नया डिवाइस खरीदना पड़ेगा। देखिए वही यहाँ पर बताया गया है। और यहाँ देखिए दिया गया सरकारी निर्देशानुसार Npci का कहना है कि आप लोग जो पहले यहाँ पर बायोमेट्रिक यूज कर रहे थे वो बायोमेट्रिक अब आप लोगों का यहाँ पर यूज नहीं होगा। और देखिए यहाँ पर समय भी दिया गया इकतीस मार्च 2024 के बाद वो वाला पुराना वाला डिवाइस आप लोग यहाँ पर अब यूज नहीं कर पाएंगे। आप लोगों को यहाँ पर L1 device खरीदना होगा, यानी अपग्रेड करना होगा। देखिए यहाँ पर दिया गया है प्रिय रिटेलर सरकार के निर्देशानुसार इकतीस मार्च 2024 से पहले L0 biometric device को नए L1 biometric device में अपग्रेड करना अनिवार्य है। आज ही paynearby ऐप के टूल किट सेक्शन से अपना L1 device order करें, लेजर बैलेंस का उपयोग करके डिवाइस अपग्रेड करें। देखिए यहाँ पर बताया गया है, यानी कि आप लोग यहाँ पर L0 device पहले यूज करते थे, अब आप लोगों को यहाँ पर L1 device खरीदना पड़ेगा, तभी आप लोग यहाँ पर जो है कि Aeps सर्विस को यूज कर पाएंगे, नहीं तो आप लोगों का यहाँ पर निकासी बंद हो जाएगा। यानी दोस्तों जो है आप लोग यहाँ पर 2024 के बाद जो है कि यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिल रहा होगा। जितने भी यहाँ पर Aeps संचालक हैं 2024 के बाद अपडेट पर अपडेट, अपडेट पर अपडेट यहाँ पर दिया जा रहा है Npci की तरफ से, यानी जितने भी संचालक हैं बहुत ही बड़े परेशान हो चुके हैं। अब आप लोगों को यहाँ पर जो है कि फिर आप देख सकते हो यहाँ पर जो इसका जो प्राइस है, जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पर दिया गया है अपग्रेड यूजिंग लीडर बैलेंस। अब जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोगों को जो यहाँ पर डिवाइस देखने को मिलेगा, जो भी डिवाइस यहाँ पर आप लोगों को बोल रहा है खरीदने के लिए L1 device, वो आप लोगों को यहाँ पर आप देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पर इसका भी प्राइस जो है, जो पहले आप लोग खरीद लेते थे पंद्रह सौ से दो हज़ार के बीच में मंत्रा, वो अब आप लोग यहाँ पर नहीं खरीद पाएंगे। आप देख सकते हो इसका जो प्राइस है पैंतीस सौ चालीस रुपया इसका प्राइस है। बताइए आप लोगों को अब खरीदना होगा, इसी डिवाइस के माध्यम से आप लोग यहाँ पर निकासी कर पाएंगे। और आप लोग यहाँ पर पहले जो यूज कर रहे थे वो यहाँ पर जो हमेशा के लिए हटाने के लिए क्यों बोल रहा है, वो भी दोस्तों हम आप लोगों को यहाँ पर आगे वीडियो में बताएंगे वो हटाने का क्या कारण है और ये वाला डिवाइस आप लोगों को क्यों बोल रहा है यहाँ पर खरीदने के लिए, वो भी दोस्तों हम आपको यहाँ पर आगे क्लियर करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ पर जिसका प्राइस है पैंतीस सौ चालीस रुपया। पहले जो तो आप लोग यहाँ पर यूज कर रहे थे वो यहाँ से पंद्रह यानी मंत्रा अगर आपके पास होगा पंद्रह सौ से लेकर आप यहाँ पर दो हज़ार के बीच में आसानी से खरीद लेते थे, लेकिन अब यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर दोगुना हो चुका है, यानी पैंतीस सौ चालीस रुपया लगने वाला है। अगर आप यहाँ पर मॉर्फो यूज करते होंगे तो आप लोगों को यहाँ पर तीन हज़ार पैंतीस सौ में मोरफो भी हो जाता था, लेकिन आप देख सकते हो यहाँ पर जो है कि पैंतीस सौ चालीस रुपया का डिवाइस यहाँ पर हो चुका है। और आप लोग जो यहाँ पर पहले से रिचार्ज करके रखे थे वो भी आप लोगों का अब यहाँ पर बर्बाद हो जाएगा, यानी Aeps संचालक को यहाँ पर प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, ठीक है। आप लोगों का यहाँ पर रिचार्ज भी खत्म हो जाएगा और जो आप लोग यहाँ पर अगर नया डिवाइस खरीदे हैं वो भी अब आप लोगों को यहाँ पर बर्बाद ही हो जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पर अपडेट दे दिया गया है कि जो आप यहाँ पर 31 मार्च के बाद आप लोग ये पुराना वाला डिवाइस नहीं यूज कर पाएंगे, यानी जितने भी रिटेलर सभी को यहाँ पर पैंतीस सौ चालीस रुपया का यहाँ पर चूना लगने वाला। आप देख सकते हो यहाँ पर अब आप लोगों को यहाँ पर जो है पैंतीस सौ चालीस रुपया जो है लगाकर फिर से आप यहाँ पर नया डिवाइस आप लोगों को खरीदना होगा। ये दोस्तों यहाँ पर Aeps संचालक के लिए बहुत ही ज़्यादा बैड न्यूज़ है। और दोस्तों हम आपको यहाँ पर बताते हैं इसका कारण क्या था जो कि यहाँ पर चेंज किया, Npci ने ऐसा रूल नियम क्यों बनाया। दोस्तों इसका मतलब ये है कि जितने भी डिवाइस पहले आप लोग यूज करते थे उस डिवाइस में जो सॉफ्टवेयर था उस डिवाइस में कोई भी यहाँ पर रबर का फिंगरप्रिंट बनाकर फ्रॉड कर लेता था। वो रबर वाला फिंगरप्रिंट किसी का भी लगाकर वो बाद में जो है कि फ्रॉड कर लेता था। लेकिन अब जो कि यहाँ पर जो है कि ये जो डिवाइस बनाया गया है एल वन, इसमें ऐसा सॉफ्टवेयर डाला गया कि उसमें कोई भी फ्रॉड नहीं कर सकता है, चाहे वो रबर का फिंगरप्रिंट बनाए या कुछ भी करे वो फ्रॉड नहीं कर पाएगा, उसमें ऐसा सॉफ्टवेयर दिया गया है, ठीक है। उसी जो है कि बचाव के लिए उस, ताकि आगे यहाँ पर फ्रॉड ना हो किसी के फिंगर के साथ, इसलिए दोस्तों यहाँ पर एल वन डिवाइस को तैयार किया गया Npci की तरफ से। और Npci का कहना है जब तक डिवाइस चेंज नहीं करेगा किसी का भी यहाँ पर Aeps सर्विस यूज नहीं होगा, ना ही वो यहाँ पर निकासी कर पाएगा। इससे पहले दोस्तों यहाँ पर समय भी दिया गया था तीस जून तक, लेकिन अब जो है आप यहाँ पर इकतीस मार्च के बाद आप इसे यूज नहीं कर पाएंगे, देखिए यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। अगर तो आप भी यहाँ पर एक Aeps संचालक हो तो आप लोगों को भी यहाँ पर इकतीस मार्च से पहले डिवाइस खरीदना होगा। आप यहाँ से भी ऑर्डर कर सकते हो और या फ्लिपकार्ट अमेजोन से भी आप आसानी से कर सकते हो, जिसका लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए, आप वहाँ पर जाकर क्लिक करके आप जो एक ऑर्डर भी कर सकते हो एल वन डिवाइस, ठीक है। अगर दोस्तों वीडियो काम का लगा हो या इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।